नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आप सबके लिए बहुत ही अच्छा न्यूज़ लेके आए हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में ज़बरदस्त Vacancy आया है। तो आइए हम लोग जो है देख लेते हैं कि कौन सा Vacancy है और उसके लिए क्या आपको जो है क्वालिफिकेशन मांग रहा है। तो आप लोग लास्ट तक देखें वीडियो को, और ये जो ज़बरदस्त टाइप का Vacancy है। ओके, तो दोस्तों आइए हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा Vacancy है। और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और आप जो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ओके, तो दोस्तों ये आपका आज का न्यूज़ है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं अठारह जून का है, है ना। और ये जो पोस्ट का नाम है ये आपका जो है सुप्रीम कोर्ट में निकला है और ये पोस्ट का नाम है junior Court Assistant. ओके, और ये जो है बहुत ही अच्छा आपका जॉब है, ग्रुप बी का जॉब है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। और ये आपका जो है ये बयालीस सौ जो ग्रेड पे का है और जो लेवल सिक्स का जॉब है, तो बहुत ही अच्छा जॉब है। जिन लोगों के पास क्वालिफिकेशन है क्या होना चाहिए, आइए आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले कि ये आप लोग जैसा कि यहाँ पे देख रहे हैं, आ, ये आपका जो है ग्रुप बी का है, लेवल सिक्स का जॉब है ना यहाँ पे। और ये आपका जो दिया है मतलब एक तरह से एस्टीमेट भी आपको कि आपको जो तिरसठ हज़ार अड़सठ रुपया आसपास आपको जो आ, ये मिलना मतलब स्टार्ट हो जाएगा। अब आ, मतलब अभी जैसे चौंतीस परसेंट आपका डीए है उस हिसाब से। ओके, और मतलब जैसे जैसे डीए ये इंक्रीज़ करेगा आपको ये जो तिरसठ हज़ार से ज़्यादा ही मिलेगा, तो बहुत ही अच्छा है, है ना। आपका जो है लेवल सिक्स में जॉब होगा तो बहुत ही ज़बरदस्त है। और इसमें जो टोटल आपका जो Vacancy है वो जो दो सौ दस है, तो कम Vacancy नहीं है। और ये आपका कहाँ पे जॉब हो रहा है वो भी आप देखिए कि सुप्रीम कोर्ट में आपको जॉब हो रहा है ना। तो अब मतलब जैसे इससे अच्छा तो बात कुछ नहीं हो सकता है कि आपका जो है ये लेवल सिक्स में सुप्रीम कोर्ट में जॉब हो रहा है, तो बहुत ही अच्छा है। और आपके लिए कौन सा इसमें डिग्री होना चाहिए, तो बस ये सिंपल सा आपके पास यदि जो है ग्रेजुएशन का डिग्री है तो आप इसका अप्लाई कर सकते हैं। और आपको बस जो है टाइपिंग आना चाहिए, वो भी पैंतीस का स्पीड, ओके, मतलब थर्टी फाइव का स्पीड आपको आना चाहिए। और इसमें आपको जो सिर्फ इंग्लिश, अब आप ये कहिएगा कि हिंदी, तो सुप्रीम कोर्ट में हिंदी में काम नहीं होता है, सुप्रीम कोर्ट में इंग्लिश में ही काम होता है, है ना। तो आपको वहाँ पे ये जो मतलब काम के लिए जो स्पीड चाहिए आपको थर्टी फाइव का स्पीड वहाँ पे मांग रहा है। और आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। ओके, कोई जैसे कि डिग्री नहीं मांग रहा है कंप्यूटर का कोई ये जो है मतलब सर्टिफिकेट, लेकिन आपके पास यदि होगा तो अच्छा होगा, है ना। मतलब जैसे आपके पास नॉलेज भी रहेगा और आप कोई जो है ये सर्टिफिकेट भी दे दीजिएगा तो बहुत ही अच्छा बात है ना। अब आइए, अभी आपका जो मतलब अगला बात है, तो सबसे पहले आप लोग ये मतलब अच्छा से जान लिए कि आप आपको सिर्फ ग्रेजुएट का डिग्री होना चाहिए, तो कुछ मतलब कन्फ्यूजन में नहीं रहिएगा कि इसके लिए कुछ मतलब जो है लॉ का या फिर कुछ मतलब ऐसा कानूनी ये जानकार होना चाहिए, ऐसा कोई बात नहीं है। ओके, हाँ, अब यहाँ पे है कि इसके लिए आपको कितना होना चाहिए एज, तो अठारह साल से तीस साल तक ये आपका जो है जनरल के लिए, जो मतलब ये यू आर कैटेगरी को होंगे उनके लिए आपका अठारह से तीस साल है। और उसके अलावा जो भी आपका मतलब ये जो है O B C, S C, S T का तीन साल पाँच साल का जो भी आपका छूट मिलता है ये सेंट्रल गवर्नमेंट का, तो उस अनुसार आपको इसमें ये छूट मिलेगा। ओके, तो जिनका भी एज ये अठारह से तीस तक है, और यदि और यदि आप S C, S T, O B C हैं, आप जो है दिव्यांग दोस्त लोग हैं, आप यदि मतलब एक्स सर्विसमैन हैं, आपको जो भी एज में छूट मिलता है सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार, वो आपको इसमें भी छूट मिलेगा। ओके, अब आप लोग जैसे कि बोलिएगा कि vacancy 210 है, लेकिन कितना कितना कौन कौन है, तो ये अभी आ, मतलब जैसे डिक्लेयर नहीं किया है कि कितना कितना कौन कौन vacancy है, लेकिन आपका जैसे कि डिसाइड कर ही देगा कि कितना कितना कौन है। तो जो भी रेशियो है, है ना, जो भी आपका जो है रिजर्वेशन का रेशियो है उसी अनुसार ये vacancy आपका डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो आप लोग जो टेंशन ना लीजिए, जो भी है आप लोग अच्छा से बस इसका थोड़ा जो तैयारी करके आपको इसका मतलब एग्ज़ाम निकालना पड़ेगा, है ना। अब आइए, ये आपका जो अठारह साल और तीस साल कब तक होना चाहिए, तो एक जुलाई तक होना चाहिए, है ना। तो अठारह से तीस आपका अच्छा मतलब ये मतलब जैसे कि एज है, और अधिकतर जो भी निकलता है उसमें आपका अठारह से सत्ताईस तक रहता है, इसमें आपका अठारह से तीस तक है। तो जिनका भी एज तीस के आसपास है तो आप लोग ये अप्लाई ज़रूर से ज़रूर कर लें और आपके लिए एक अच्छा सा चांस है ना। अब आइए, अब जो आपका ये मेन चीज़ है कि आपका इसका जो है selection process क्या है, तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है इसका आपका पहली बात कि आपको जो है जॉब होगा कहाँ पे, सुप्रीम कोर्ट में होगा। तो इतना मतलब ये आपको जो है आसानी से जॉब तो दे नहीं देगा, है ना। तो आप मतलब जैसे आपसे कोई पूछेगा कि कहाँ जॉब कर रहे हैं, तो सुप्रीम कोर्ट में जॉब कर रहे हैं ना, और वो भी जो है लेवल आप जो सिक्स में जॉब कर रहे हैं, है ना। और मतलब जैसे S S C C G L आप मतलब जैसे कितना ये मतलब जैसे कि टफ होता है, आप वो जब S S C C G L जब निकालते हैं तो एक अच्छा सा रैंक मतलब जैसे आप लाइएगा तो आपको जो लेवल सिक्स का जॉब उसमें मिलता है, है ना। और नहीं तो अधिकतर का मतलब जैसे कि कम ये स्कोर है या फिर मतलब जैसे कि कट ऑफ के आसपास रहते हैं तो उनको जो लेवल ये मतलब चार का अधिकतर पोस्ट जो है उनको मिलता है, है ना। तो उसको हटाइए एस एस सी को, लेकिन इसमें आपको सुप्रीम कोर्ट में जॉब के लिए आपको थोड़ा सा इसमें मेहनत आपको जो है करना पड़ेगा और इसका थोड़ा जो है syllabus है, selection process है, थोड़ा सा जो डिफिकल्ट है कैसा है, तो आइए आइए आपको दिखाते हैं। और लेकिन आप यदि आपको ये सब मतलब ऐसे और जो है राइटिंग आता है तो आप ज़्यादा मतलब जो है टेंशन ना लें। इसमें आपको जो है ये ऑब्जेक्टिव टाइप का पहले होगा पेपर, उसमें आपको एक सौ जो पच्चीस क्वेश्चन टोटल होगा। कौन कौन होगा, तो एक सौ क्वेश्चन में आपको जो है पचास क्वेश्चन होगा इंग्लिश का, है ना, और उसमें जो कंप्रीहेंशन भी रहेगा इंग्लिश में, है ना, ये आपका पचास क्वेश्चन में। और फिर आपका जो है पच्चीस क्वेश्चन ये जो जनरल ये एप्टीट्यूड का होगा, और पच्चीस क्वेश्चन जो है जनरल नॉलेज से पूछा जाएगा, है ना। और ये आपका जो पच्चीस क्वेश्चन जो है जनरल एप्टीट्यूड से, ये इसमें मतलब जैसे कि मैथ्स रहेगा और कुछ मतलब हल्का फुल्का जो है रीजनिंग टाइप का भी आपका रहेगा, है ना। तो टोटल ये आपका हो गया सौ क्वेश्चन, और उसके बाद आपका पच्चीस क्वेश्चन जो है कंप्यूटर नॉलेज से रहेगा, ये भी आपका जो ये ऑब्जेक्टिव रहेगा। तो ये भी आपका जो बहुत ही अच्छा है, आ, मतलब जैसे कि आपको स्पेशल ये मतलब जैसे कि कंप्यूटर कंप्यूटर का बेसिक जो नॉलेज होता है उसको आप थोड़ा अच्छा से देख लीजिएगा तो सही रहेगा। और ये मतलब जैसे कि जिनको कंप्यूटर का नॉलेज होगा तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छी बात है। तो इसमें आपको 25 क्वेश्चन जो कंप्यूटर से भी पूछेगा तो टोटल आपको 125 क्वेश्चन पूछा जाएगा, और, और आपको जो है दो घंटा का टाइम दिया जाएगा। और इसमें जो है निगेटिव भी है कितना, एक बट्टा चार, ओके हाँ, तो वन फोर्थ आपका जो है निगेटिव भी है। और उसी दिन आपका जिस दिन ये ऑब्जेक्टिव होगा उसी दिन आपका कंप्यूटर का टाइपिंग भी होगा। और ये मतलब कहाँ लिखा हुआ है आइए आपको दिखा देते हैं। आ, आ, ये आपका ये, ये टाइपिंग जो टेस्ट है आपका ये मतलब जैसे कि आ, उसी दिन हो जाएगा। ये आपका जो है दस मिनट का होगा। ओके आइए अब आपको ये जो है दिखा देते हैं कि कहाँ पे है। तो ये आपका यहाँ पे है, Typing English test on computer will be conducted on the same date and place of the objective type written test. यानी कि जिनका भी टाइपिंग टेस्ट होगा आ, और वो मतलब जैसे उनका ये एग्ज़ाम भी होगा और आपका टाइपिंग भी होगा सेम डे में। ओके हाँ, आपका जैसे कि उसी दिन एग्ज़ाम भी होगा और उसी दिन आपका टाइपिंग भी ले लिया जाएगा। मतलब जैसे कि आपका अधिकतर ये एग्ज़ाम में होता है कि आ, मतलब जैसे पहले आपका ये जो है रिटर्न हुआ, जो उसमें क्वालिफाई करेंगे उनका जो है टाइपिंग होता है, लेकिन ये आपका जो है पहले टाइपिंग उसी दिन मतलब जो है ले ले रहा है। इससे एक ये होगा कि जो टाइपिंग में क्वालिफाई नहीं करेगा उसको वो मतलब जैसे उसका ये भी हो सकता है कि उसका जो कॉपी मतलब जैसे कि चेक ना करें या फिर थोड़ा उसको मतलब ये करके रखेगा, अलग करके रखेगा। तो थोड़ा सा इसमें आप ये टाइपिंग भी सेम डे आप आपका जो रख दिया है, तो जब भी निकालेगा डेट आपका जो उसी डेट में टाइपिंग भी होगा। तो थोड़ा इस बात को आप अच्छा से ध्यान में रखिएगा। थोड़ा सा जो है टाइपिंग का स्पीड आप लोग अच्छा से करके जाइएगा। थर्टी फाइव का है और इसमें जो है मिस्टेक आपका जो है तीन परसेंट है, तो ज़्यादा आप लोग जो है निगेटिव का आदत मतलब जैसे अभी आप टाइपिंग कर रहे होंगे तो बैक स्पेस करने का आदत जैसे कि हो जाता है, तो उसको आप आदत में ये रखिए नहीं, ज़्यादा जो गलती करने का कोशिश नहीं करिए, क्योंकि आपको इसमें सिर्फ जो है तीन परसेंट ही मिस्टेक रहेगा अलाउड, तीन परसेंट से ज़्यादा रहेगा तो वो आपको फिर ये क्वालिफाई उसमें मतलब नहीं करेगा। ओके हाँ, तो थोड़ा सा अच्छा से आप लोग देख रहिएगा ये। और फिर आप मतलब जैसे कि उसके बाद वो आप जो है टाइपिंग और ये ये मतलब जो है ऑब्जेक्टिव एग्जाम में आप क्वालिफाई कर जाइएगा, तो उसके बाद आपका जो है ये डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। ओके, दो घंटा का है ना। तो और इसमें आपको जो भी है वही आपका जो है पैसेज टाइप का जो आता है, है ना, ये जो जो है डिस्क्रिप्टिव है उसमें आपका जो है राइटिंग मतलब जो भी रहेगा ऐसे रहेगा। तो आप लोग अच्छा से उसको जो है देख लीजिएगा, है ना, जो भी मतलब ये एसएससी का दिए होंगे तो उसी टाइप का आता है। और ये आपका जब क्वालिफाई आप कर जाइएगा ये ऑब्जेक्टिव टाइप का और कंप्यूटर टेस्ट, उसके बाद आपका ये होगा। ओके हाँ, और उसके बाद आपको आ, मतलब जैसे डिस्क्रिप्टिव भी आप क्वालिफाई कर जाइएगा तो उसके बाद आपका थोड़ा सा इसमें जो इंटरव्यू भी होगा, एक इंटरव्यू आपको जैसे कि देखा जाएगा कि आपका पर्सनालिटी क्या है, तो थोड़ा सा इसमें ये मतलब इंटरव्यू भी है और आपको इंटरव्यू क्वालिफाई करना पड़ेगा, है ना। और इंटरव्यू में इसमें आपका जैसे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क जो आपका इसमें करना होगा। ओके हाँ, और आप लोग थो, मतलब थोड़ा सा अच्छा सा देख लीजिएगा ये इंटरव्यू मतलब जैसे कि लास्ट का है, और लेकिन उससे पहले आप ये जो है एग्ज़ाम निकालने का कोशिश कीजिए। ये जो भी इसका है ऑब्जेक्टिव टाइप है और आपका जो है टाइपिंग टेस्ट है और कंप्यूटर का जो क्वेश्चन है इसको आप अच्छा से ध्यान में रखिए। और ये जब आप करिएगा क्वालिफाई तो फिर आपका जो है डिस्क्रिप्टिव होगा और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो ये आपका इसमें जो है मेन सिलेबस है। सिलेबस कोई मतलब जैसे कि अलग नहीं है, जो भी आता है जनरल आपका जैसे कि G K G S reasoning math उसी टाइप का है। इसमें जो कंप्यूटर आपका है, है ना। तो आप लोग थोड़ा सा अच्छा से इसको देखे रहिए। और आपका इसका जो है दिखाते हैं कि इसका फीस कितना है। तो इसका फीस जो है दोस्तों फाइव हंड्रेड है, है ना।
जनरल के लिए और ओबीसी के लिए और मतलब जो भी ये एस सी एस टी हैं, दिव्यांग लोग हैं और एक्स सर्विसमैन हैं, उनको ढाई सौ रुपये लगेगा। ओके, हाँ, तो ये आपका इसमें फ़ीस है। और जो इसका डेट है वो 18 जून से आज से स्टार्ट हो चुका है और जो लास्ट डेट है वो आपका 10 ये जुलाई है। तो ज़्यादा दिन का मतलब नहीं दिया गया है टाइम, आपका जो है 22 से 23 दिन का टाइम दिया गया है। तो आप लोग थोड़ा सा अच्छा से देख लीजिए, जल्दी मतलब जो है अप्लाई कर लीजिएगा तो अच्छा होगा, है ना। इसमें फ़ोटो वोटो जो भी है आपको जितना ये जो सेंटीमीटर का बोला है ये 3.8 जो भी है, है ना, आप इस अनुसार आप अपना जो करके अपलोड आप लोग अच्छा से कर सकते हैं जेपीजी फॉर्मेट में। और यदि आप जो है कैफ़े से, साइबर कैफ़े से करवा रहे हैं तो वो आपको अच्छा से अपलोड कर देगा। ओके, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और ये, ये आपका अब बहुत सारे दोस्तों का रहेगा। इसका जो एग्ज़ाम कहाँ होगा, तो इसका आपका जो एग्ज़ाम दिल्ली में होगा, मतलब कोई मतलब नहीं है कि कहाँ इसका एग्ज़ाम होगा। सुप्रीम कोर्ट का जितना भी होता है पहले भी आपका जो सारा का सारा एग्ज़ाम जो दिल्ली में हुआ है तो इसका भी दिल्ली में ही होगा। लेकिन इसमें कुछ जो आपका लिखा हुआ नहीं है, लेकिन आप ये मान के चलिए कि आपका एग्ज़ाम जो दिल्ली में ही होगा। तो सबसे पहले कि इसमें जो भी मतलब ये इंटरेस्टेड है आपका थोड़ा सा अच्छा आप हैं, सिंसियर हैं, तो आप इसका अप्लाई ज़रूर करें। और इसमें जैसे कि डिग्री का क्वालिफिकेशन का कुछ मतलब ज़्यादा नहीं है, मतलब बस आपके पास जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए और टाइपिंग आपके पास होना चाहिए, टाइपिंग आपको आना चाहिए, तो आप इसका अप्लाई ज़रूर करें दोस्तों। और आप लोग जो सिलेबस तो इसका देख ही लिए, और हमसे जहाँ तक हो पाएगा आपको कंप्यूटर का भी क्वेश्चन और जो ये जी के जी एस करंट अफेयर्स का क्वेश्चन आपको देने का कोशिश करेंगे। ओके, तो दोस्तों आप लोग अच्छा से इसका जो अप्लाई करें और आप, आपके मन में कोई भी डाउट हो तो जो कमेंट्स करके पूछें, जहाँ तक हो पाएगा आपको जो रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो इसका अप्लाई करें, वीडियो को लाइक कर दें और आप यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा से वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।